ये कहानी तो ऐसे बेस्ट फ्रेंट पे आधारित है जिने एक ही लड़की से प्यार हो जाता है वो दोनों उसके साथ घपा घप करने के लिए सारी हदे पार कर देते हैं उसके बाद उन तीनों की मीश में क्या होता है वो हम आज की इस एक्स्प्लेनेशन में देखने वाले है मैं आज जिस मूवी को एक्स्प्लेन करने वाली हूँ इस मूवी का नाम है दले ओवर और ये मूवी 2017 में रिलीज हुई थी मूवी के स्टार्टिंग सीन में हम केट को देखते हैं जो की एक स्कूल टीचर है वो बच्चों को पढ़ा रही थी तब वो पीछे बैठ एक रहा था लेकिन केट उसको डाटने के बज़ाए सबको कॉमिक बुक पढ़ के सुनाने को बोलती है उसके बाद केट भी उस बुक पे इंटरेस्ट लेके सुनने लगती है तब ही वहाँ स्कूल का प्रिंसिपल आ जाता है और वो केट को अपने ऑफिस में बुलाता है जहां वो केट को बोलता है कि तुम बहुत सुन्दर हो और तुमारी आखे भी बहुत जादा प्यारी है और तुम्हें तीचर नहीं होना चाहिए दरसल प्रिंसिपल उसे इंडिरेकली जॉब छोड़ने के लिए बोल रहा था इधर हम दूसरी लड़की में को देखते हैं जो एक चाहु पर्की में खड़े होने के वज़े से पुलिस उसकी कार के वाहा से ली जाती है और घर Fighter नेखती हैं के में कुद दा रांस कर रही है यहां हमें पता चलता है कि ़ी दोनों एक बेस्ट फृरेंड है और दोनों एक साथ रहते हैं में muchicas को मताती है कि आज मेरा दिन सब जल्दी उठाती है और उसे बताती है कि हमें अपना स्ट्रेस कम करने के लिए कहीं गूमने जाना जाहिए जिस पे केट बोलती है कि हम इसके बारे में बात में बात करेंगे पर में बोलती है कि मैंने अल्रेडी फ्लाइट की टिकेट बुक कर दी है और अब से तीन घंटे बा तक्का करने लगती है और वो स्टाफ मेग के बातों में आके उसे पहले निकाल देता है और ये दोनों फ्लाइट में अपने सीट पे बैट के चैन की सास लेते हैं लेकिन उन दोनों के बीच की सीट किसी रायन नाम के आदमी की थी और वो उन दोनों के बीच एक राजा के ति राइन ट्लूिज में ऊतारना पड़ेगा जिसके बाद ये दोनों वहाँ एक होटल बुक्त करते हैं जहां ये दोनों बोलते हैं कि हमारा समान अइरपोर्ट पे मिस हो गया है उसके बाद ये दोनों लेफ के पास जाते हैं और जैसे ही लेफ खुलता है तो इने वो धर की राइन दिखता है जिससे ये दोनों उससे पूछते हैं कि तुम यहां क्या कर रहे हो जिस पे राइन मोलता है कि मेरे फ्रेंड के शादी में भी टाइम है इसलिए मैं अपनी लाइफ खुल के जी रहा हूँ राइन उन दोनों को साम को ट्रिंग पे इनवाइट करता है और वो दोनों भी खुशी खुशी हा कर देते हैं बात में मैक सोचती है कि मेरा समान तो एरपोर्ट पे गुम हो गया और मेरे पास पहनने के लिए कोई दूसरे कपड़े भी नहीं है इसलिए वो केट से हल्क मांग जिसने साडी पहनी थी और वो साडी में बहुत जादा ब्यूटिफल लग रही थी तब ही वहाँ टीवी पे एक न्यूज आता है कि फ्लोरिडा में जादा ही मौसम खराब हो रहा है जिसके वज़े से वहाँ जाने वाली सारी फ्लाइट कैंसल हो गई है और अनुमान लगा कमरे में जाने लगते हैं पर कमरे में जाने से पहले कीट और में के बीच में बहुत जाती है क्यूंकि वो दोनों एक साथ रायन को पसंद करने लगे थे अगले दिन में एक रहाएंक के साथ अगहाँ मिलोट 떠 कि य५ जाने के साथ तब लाइन उसे अपनी बातों में लगा कर शांत करता है अगले दिन केट और मेंग एक कॉफी शॉप पर बैठे थे जहां उन्हें पता चलता है कि रायन यहां से जा रहा है तब वो दोनों रायन के पास पहुचते हैं और उससे पूछते हैं कि तुम कहां जा रहे हो रायन उनसे बोलता है कि मैं शादी में जा रहा हूँ तब केट और मेंग रायन को उनके साथ चलने के रहे बोलते हैं और वो भी उनके साथ चलने के लिए तयार हो जाता है उसके बाद वो लोग एक टैक्सी में बैठते हैं और उस टेक्सी ट्राइवर का नम केस था जिसे मेग बहुत ज़्यादा पसंद आती है पीछे मेग रायन के साथ मस्ती कर रही थी और उसके बाद वो उसके हाथों पे लोशन लगाने लगती है पर केट को यह सब पिल्कुल पसंद नहीं आता जिसके बाद वो मेग की एक इंडों से बाहर निकलती है लेकिन उनफॉर्चनेटली वो कोड़े के डेर में गिर जाती है जिससे उसके सारे कपड़े गंदे हो जाते है रायन केट से पूछता है कि कि तुम्हें क्या हुआ जिस पर केट बोलती है कि किसी ने बातरूम का दरवाजा बंद कर दिया था औ में मसाज करने लगता है लेकिन मेग को यह सब बिल्कुल पसंद नहीं आता और वो जैलिस करने लगती है तब वो गुसे में शैंपेंग में बहुत सारे मीन की दवा मिलाने लगती है और वो केट को देती है लेकिन केट शैंपेंग पीने से मना कर देती है तब क्रे उससे वो बोतल ले लेता है और खुद पीने लगता है मेंक उसे बोलती है कि तुम्हें ड्राइव करते समय नींद आएगी तब क्रे उसे बोलता है कि मुझे ड्राइविंग करने का बहुत अच्छा एक्स्पिरियंस है और मैं इससे पहले भी ट्रिंकर के ट्राइव कर चुका हूँ उसके कुछ समय बाद रात हो जाती है और गाड़ी में सब लोग सो जाते है और इसी बीच क्रेज भी सो जाता है और वो रोड पे एक बोड को उड़ा देता है जिसके बाद उनके आँखी खुलती है और वो एक होटल पे पहुचते है होटल के अंदर जाने से पहले केट उस बॉटल को चेक करती है जहाँ उसे बहुत सारे स्लीपिंग पिल्स मिलती है जिसे देखके वो मेक में बहुत जादा गुसा होने लगती है उसके बाद में क्लब में बैट के ट्रिंक करने लगती है और तभी वहाँ क्रेक आता है और कुछ देर बाद करने के बाद वो वहाँ से चला जाता है इदर हम केट को भी देखते हैं जिससे राइन दूरते हो उसके पास आता है और वो से बोलता है कि मैं तुमें कप से अकेला ढूल रहा था और उसके बाद वो दुनों कमरे में जाके बिना सोचे समझे खपा खप करते है अगली सुमा में केट से आके मिलती है और बोलती है कि हमें एक दूसरे से एक लड़की के वज़े से नहीं लड़ना चाहिए जिससे केट में के काफी क्लोस आके बोलती है कि रात को मैंने राएन के साथ घपा घप किया जिसके कारण उन दोनों में फिर से लड़ाई हो जाती है जिसके बाद क्रेज बहाँ आता है और बोलता है की रायन शादी में जाने के लिए मेरी काड़ी चुला कर लेकी गया तब क्रेज को एक पोस्ट मिलता है जिसमें उसे पता चलता है रायन किसी और की शादी में नहीं बलकि अपनी शादी में गया है जिसके बाद ये दोनों में पुलिस से रिक्वेस्ट करती है कि रायन ने हम दोनों के लाइफ खराब करती है और अब वो किसी तिसरी की लाइफ खराब करने के लिए जा रहा है और पुलिस भी इनको इस बात पर छोड़ देती है और ये दोनों रायन के शादी में बिनादावत के पहुँच जाते हैं लेकिन इनके वहाँ पहुचने से पहले ही रायन की शादी हो चुकी थी लेकिन रायन इन दोनों को वहाँ पर देख के वहाँ से भागने लगता है लेकिन ये दोनों से पकड़ लेते हैं और भूलती है कि तुमने हमारे साथ ऐसा क्यों किया एक के साथ एक फ्री तब रायन बोलता है इसमें मेरी कोई गलती नहीं है तुम दोनों मेरे साथ फ्लोट कर रही थी ना कि मैं और जब कोई मेरे सामने चुक के खड़ा होता है तो मैं इतना शरीफ नहीं हो कि मैं कुछ ना करूँ उसके बाद राइन की वाइप महाँ पर आती है और वो राइन से रूडली बिहेव करने लगती है जिसके बाद ये दोनों भीवाद से जाने लगते है उसके बाद मेक क्रेट को किस करती है और Kate से कहती है कि जो कुछ हुआ आप हमें वो भूल जाना चाहिए और हम दोनों पहले की तरह best friend बन के साथ में रहना शुरू कर देंगे Kate की स्कूल का principal उसका promotion कर देता है क्यूंकि उन्हें Kate का teaching का तरीका पहले से ही पसंद था Make और Great बाबुशोना बन जाते हैं और Kate और Make फिर से दोनों साथ में रहने लग जाते हैं और ये मुवी यहां खत्म हो जाती है ऐसे ही और स्टोरी सुनने के लिए हमारे पेच्छों लाइक करें हन्यवाद